प्रिश्वासप्रस्ताव परुई चर्चा के बाद प्यम मोदी के स्पीश के बाद विपक्ष द्वारा लाया गया अविश्वास प्रस्ताव ध्वानी मत से गिर गया ये रिपोट देखे पांगे रेज़ पांगे रेज़ समय भी मैंने कहा था कि अविश्वास प्रस्ताव हमारी सरकार का फ्षोर्टिष्ट नहीं है मैंने उद दिन कहा था कि बल्कि यह उनीका फ्लोर टेस्ट है अब दिन विपास जे और गनाइज जी लेकिन चोगे छटके यहीं से लगे और विपास नो कॉंपिड़न्स मोशन पे नोबॉल नोबल पर ही करते आगे चलता जा रहा है इधर से सेंचुरी वरे उदर से नोबॉल हो रहे है जी लिंग के वही काते खुद के बिगड़े हुए हैं वो भी हमसे हमारा हिसाब लिये फिर पे बाबू को क्या हाल हो गया उनकी पार्टी ने उन्हें बोलने का मोका नहीं दिया ये तो कल अमीद भाई ने बहुत बहुत जिम्मेवारी के साथ कहा कि भाई अच्छा नहीं लग रहा है और आपकी उदारता थी कि उनका समय समाब तो हो गया था तो भी आपने उनको आज मोका दिया लेकिन गुड का गोबर कैसे करना उसमें यह माहीर है कि जब कुछ सुब होता है कुछ मंगल होता है तो काला टीला ठीका लगा देते हैं आज देश का जो मंगल हो रहा है चारों तो मैं आपका धन्यवाद करता हूं कि काले टीके के रुप में काले कपड़े में निकर के सदन में आकर के आपने इस मंगल को भी सुरुचित कटे का काम किया है और उनके लिए तो सबसे प्रियन आरा क्या है मोदी तेरी कब्रखु देखिए मेरे लिए इनकी गालियां ये अफशब्गा ये अलोकतांतरी घाशा मैं उसका भी टॉनिक बना देखा कि विपस्ट के लोगों को एक सिक्रेट बर्दान मिला हुआ है हाँ सिक्रेट बर्दान मिला हुआ है और बर्दान ये कि ये लोग जिसका बुरा चाहेंगे उसका भगाई ही होगा कि दो हजार अठाइस में आप जब अविश्वास प्रस्ताव लेके आएंगे तब ये देश पहले तीन में होगा ये देश का विश्वास